फाइनली इंडस गेम में टीडियम मोड आ गया है जो की देखने में काफी खतरनक लग रहा है आज के इस वीड़ों मैं आपको टीडियम मोड का एक्सक्लूसिव गेमप्ले दिखाने वाला हूँ और इंडस के रिसेंट टूर्णामेंट इंपर्नो इवेंट के बारे में भी आने वाला हूँ और आपको भी अगर e-sport player बनना है तो इंडस में आपके लिए काफी अच्छे opportunity है इंडस का फर्स जून को इंपर्नो सीजन का टूर्नामेंट एंड हुआ टूर्नामेंट का प्राइस फुल 5 लाग था जो की अंचेंड इवेंट से भी बड़ा था आगे चलके और भी बड़े बड़े टूर्नामेंट्स होने वाले है इन पर नो e-sports community बेस्ट टूर्नामेंट था पिछली बार गॉडल गस ने पार्टिसिपेट किया था लेकिन इस बार स्रीफ वही community टीम्स क्वालिपाई कर पाई थी जो की इंडस गेम्स को पर्मनेंट खेलते जो टीम यहां जी थी उन्हें में टूर्नामेंट के लिए वाल्ड कार्ड इंट्री मिली जहां उन्होंने 5 लाक्स के प्राइस पूल के लिए कंपिट किया इनफोर्नो इवेंट में इस टूर्नामेंट में 12 e-sports टीम्स के मैनेजर और ओनर्स आये थे रवी सर ने उनके आमेंट में पार्टी सेबेट कर सकते हो तो आप बात करते हैं टीडियम टीम-डेट मैच के बारे में तो इनफ्स में फाइनली इतनी डिमांड के बाद आप टीडियम मोड आ गया है ये एक फोरवी फोर टीम डेट मैच फॉर्मैट है डीडियम में मैचे छोटे हूँगे चूज करने का option होगा और ज्यादा action-packed gameplay मिलेगा गेम को जितने के लिए आपको 50 skills करने होंगे तभी आप गेम को जित पाओगे अभी आप screen पे जो gameplay देख रहे हो वो इंडस के TDM mode का gameplay है अभी तो TDM का जो gameplay है उसमें हमें यह PP mode ही देखने को मिल रहा है और TDM का जो map है वो भ मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में हुआ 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 ह किर दोल किर दो हुआ sentence झाल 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 झाल